अगर आप क्वी पिट से जुड़ी समस्यां से परिशाने हैं तो अनार से ऐसे करें उपचार अनार एक गुणकारी और सेहत के लिए कई तरीकों से लाबता एक फल है आनमे त्री दोश यानी वायू, पित और कफ से जुड़ी समस्यां दूर करने की क्षमता होती है आई ये जानते हैं अनार से होने वाले फाइदों के बारे में अनार के दानों में आयरन की मात्रा काफी ज्यादा होती है एक अनार का सिपन रोज किया जाए या अनार का जूस रोज पिया जाए तो शरीर में खून की कमी नहीं होती अनार से शरीर के खून में लाल रख्त कने काउं की वृध्धी होती है सूखे अनार दाने का चून पाच्छनक्रिया को अच्छा बनाता है अनार का चून नपाच केस बधजमी खटी ड़कार जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है अनार का शर्बत गर्मी और अधिक प्यास लगने की समस्या को दूर करता है खांसी होने पर अनार के चुलके का टुक्ना मूह में रखकर उसके रस को चूसने से बार-बार खांसी नहीं आती आयुर्वेद में अनार के दाने, चिलका, फूल, पतिक, जड़ और अनार के व्रिक्ष की चालका और शधी के रूप में उप्योग किया जाता है अगर आप पीपेट से जुड़ी समस्यां से परिशान हैं तो अनार से ऐसे करें उपचार अनार एक गुणकारी और सेहत के लिए कई तरीकों से लाबतायक फल है, आनमे त्री दोश यानी वायू, पित और कव से जुड़ी समस्यां दूर करने की क्षमता होती है आई ये जानते हैं अनार से होने वाले फाइदों के बारे में अनार के दानों में आयरन की मात्रा काफी ज्यादा होती है, एक अनार का सिपन रोज किया जाए या अनार का जूस रोज पिया जाए तो शरीर में खून की कमी नहीं होती अनार से शरीर के खून में लाल रख्ट कने काउं की व्रिधी होती है सूखे अनार्दाने का चून पाच तनक्रिया को अच्छा बनाता है अनार का चून नपाच गैस बदहजमी खर्टी ड़कार जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है अनार का शर्वत गर्मी और अधिक प्यास लगने की समस्या को दूर करता है खांसी उने पर अनार के छिलके का टुक्णा मूह में रखकर उसके रसको चूसने से बार बार खांसी नहीं आती आयुर्वेद में अनार के दाने, छिलका, फूल, पतिक, जड़ और अनार के व्रिक्ष की छालका और शाधी के रूप में उप्योग किया जाता है अगर आप क्वी पिट से जुड़ी समस्या से परिशाने हैं तो अनार से ऐसे करें उपचार अनार एक गुणकारी और सेहत के लिए कई तरीकों से लाबतायक फल है आनमे त्री दोश यानी वायू, पित और कफ से जुड़ी समस्याएं दूर करने की क्षमता होती है आई ये जानते हैं अनार से होने वाले फाइदों के बारे में अनार के दानों में आयरन की मात्रा काफी ज्यादा होती है एक अनार का सिपन रोज किया जाए या अनार का जूस रोज पिया जाए तो शरीर में खून की कमी नहीं होती अनार से शरीर के खून में लाल रख्त कने काउं की वृध्धी होती है सूखे अनार दाने का चून पाच्टन क्रिया को अच्छा बनाता है अनार का चून नपाच गैस बधजमी खर्टी ड़कार जैसी समस्याओं से छुटकारा दिलाता है अनार का शर्बत गर्मी और अधिक प्यास लगने की समस्या को दूर करता है खांसी होने पर अनार के चुलके का टुकणा मूह में रखकर उसके रस को चूसने से बार बार खांसी नहीं आती आयूरवेद में अनार के दाने, चिलका, फूल, पतिक, जड़ और अनार के व्रिक्ष की चालका और शधी के रूप में उप्योग किया जाता है